हिमाचल के गुगलाडा में क्रिकेट ट्रॉफी का आयोजन किया गया जिसमें खिलाडियों ने अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया है आपको बता दे कि पूजा पठानिया फाउंडेशन के सोजन्य से हिम स्पोर्ट्स कलब चलवाडा की देख रेक में क्रिकेट ट्रॉफी का आयोजन किया गया इस ट्रॉफी का शुभारंब जोंका रतियाल के प्रधान लेखराज ने किया उन्होंने बताया कि इस टूर्नामेंट में फाइनल विजेता टीम को 51,000 वर रनर अप टीम को 21,000 का नगत एनाम दिया जाएगा उन्होंने कहा कि इस टूर्नामेंट में करीब 15 टीमें भाग ले रही है और ये टूर्नामेंट 15 दिन चलेगा इस अवसर पर मुख्याती थी प्रधान लेकराज ने टॉर्नामेंट में भाग लेने वाले खिलाडियों को शुब कामनाय देते हुए ऐसे टॉर्नामेंट करवाने के लिए पूजा पठानिया फाउंडेशन का आभार जताया उन्होंने कहा कि आज युवा पीड़ी नशे की और बढ़ रही है इसकी रोक थाम के लिए खेलों का आयोजन बहुत जरूरी हो गया है इससे बच्चों का ध्यान नशों से हट कर खेलों की और बढ़ेगा बता दे कि आज का मैच राजा तालाब वपठान कोट की टीमों के बीच हुआ जिसमें राजा तालाब की टीम 11 रन से विज़ई रही इस मैच में रमन कुमार को मैन ओफ दे मैच गोशित किया गया इस अफसर पर हिम स्पोर्ट्स क्लब के अध्यक्ष राजेश्वर ठाकुर, उप्रधान तिलक राज, बीडीसी शशी बाला, रवी भाटिया, अवतार सिंग आदी मौजूद रही गुगलाडा से समादाता दौलत चोहान की रिपोर्ट जबाओं को मेरा यही संदेशा है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा की तरफ ध्यान देएं, ताकि इस मेच जैसे हम आख़ालों में देखते हैं, जब मेडिया में सुनते हैं, कि ज़्यादतर बच्चे नश्यों की तरफ भाग रहे हैं, कम से कम उनसे शुटकारा मिले, बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सुट्स्क्राइब करें, हैंने वारी